भिंडी की सब्ज़ी आपने बहुत बार खाया होगा और इसको बनाना भी आसान होता है, ये बच्चे बड़े सबको पसंद भी आता है। लेकिन आज मैंने जो रेसिपी बनाई है ये सबसे आसान है और बहुत स्वादिष्ट बनता है। चलिए बनाते हैं। भिंडी को मैंने पहले से धो लिया है, उसके बाद अच्छे से उसको सुखा के बड़े टुकड़ों में काटा है। यहाँ पर आप चाहे तो छोटे टुकड़ों में भी भिंडी को काट सकते हैं। हरी मिर्च, अदरक और टमाटर का पेस्ट बना लिया है और दो प्याज को मैंने यहाँ पर छोटे टुकड़ों में काट लिया। तो इस तरीके से दोनों मसाला को हमें तैयार कर लेना है, भिंडी को काट लेना है, उसके बाद हमें गैस को ऑन करना है। तो आप सब्ज़ी बनाने की तरफ चलते हैं हम। तो इन दोनों को साइड में रखें और बाकी चीज़ें साथ साथ करते रहेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले तेल गरम करेंगे। तो मैं यहाँ पर सरसों तेल में बना रही हूँ। सरसों तेल में इसका स्वाद बढ़िया आता है। तेल ठीक से गर्म करें, उसके बाद इसमें भिंडी डालेंगे। भिंडी को हमें हल्का सा फ्राई करना है। हम जब भिंडी को इस तरीके से फ्राई कर देंगे, भिंडी हल्का सा पक जाएगा और भिंडी का जो कच्चापन है वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो बाद में सब्ज़ी को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं रहेगा। तो जब आप फ्राई कर रहे हैं भिंडी को, इसी टाइम में थोड़ा सा नमक डाल दें। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी डाल देती हूँ। इसके साथ इसको फ्राई करेंगे। भिंडी को जब आप फ्राई करते हैं तो उसको ढकना नहीं है, इस बात का भी आपको याद रखना है। भिंडी को बिना ढके हुए फ्राई करना है। आँच को यहाँ पर हाई मीडियम पर रखें और इसको ऐसे चलाते हुए चार से पाँच मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। भिंडी हल्का सा कलर चेंज होगा, भिंडी हल्का सा क्रंची हो जाएगा, भिंडी को उतना ही पकाना है। तो यहाँ पर देखिए पाँच मिनट बाद भिंडी ऐसा दिखने लगेगा। ये देखिए बस इतना ही पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। भिंडी को दूसरे बर्तन में निकाल लें। तो इसको मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। इसके बाद हम उसी कढ़ाई में सब्ज़ी बनाएंगे। तो इसको साइड में रख दें। अब इसमें दो चम्मच तेल और डालें। आज मैं जो सब्ज़ी बना रही हूँ इसमें मैं थोड़ा सा ज़्यादा तेल इस्तेमाल कर रही हूँ। यहाँ पर एक चम्मच Panchforan डालेंगे। Panchforan में मेथी होता है, सौंफ होता है, जीरा होता है, काला जीरा होता है और इसमें एक दो मसाले होते हैं, सरसों के दाने होते हैं, इसे ही Panchforan बोलते हैं। इसको पका लें। इसके बाद इसमें प्याज डाल दें। प्याज जो हमने काट के रखा था, प्याज को कलर चेंज होने तक अच्छे से फ्राई करना है। और जब आप प्याज को भूनते हैं उस टाइम में हीट को थोड़ा सा कम कर दें। प्याज को आराम से पकने दें, इससे प्याज में स्वाद अच्छा आता है। इसके बाद यहाँ पर पेस्ट डालेंगे, जो हमने टमाटर का पेस्ट बना के रखा था इसको डाल दें और इसको अच्छे से मिला देंगे। तो जब तक हमारा ये पेस्ट पकेगा प्याज के साथ, तब तक हम दूसरी तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर सब्जी में थोड़ा सा अलग स्वाद लाने के लिए मैं उसमें थोड़ा सा दही डाल रही हूँ। तो यहाँ पर दही आधा कप है। इसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा यहाँ पर जीरा पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरीके से मसाला दही में मिला देने से जो हमारा दही है वो फटेगा नहीं। तो पहले मसाला मिला दो दही में, उसके बाद दही को हम पैन में डालेंगे। तो यहाँ पर हमारा टमाटर अच्छे से भून चुका है।
प्याज टमाटर का मसाला बन चुका है, अब इसमें हम दही डालेंगे। तो दही को डाल दें। जब आप दही को डालते हैं तो इसको लगातार चलाते रहें। यहाँ पर इस बात को आपको ध्यान में रखना है, नहीं तो दही हमारी फट जाएगी। तो आप दही को नहीं फटने देने का दो तरीके से आप बना सकते हैं। एक तो दही में मसाला मिला दें और मसाले को पैन में डाल के उसको लगातार चलाते रहें। कम से कम दो से तीन मिनट तक उसको आपको लगातार चलाते रहना है, इससे आपका दही नहीं फटेगा। और दूसरा तरीका ये है कि आप मसाला को ठंडा कर लें, उसके बाद उसमें दही डालें और उसको मिलाएं। वो थोड़ा सा लंबा प्रोसेस हो जाता है। मैं यहाँ पर डायरेक्ट डाल रही हूँ। मैंने गर्म में ही दही डाल दिया, दही को लगातार चलाया है और दही में पहले से मसाला मिला दिया है, जिससे हमारा दही नहीं फटा है। अब इस मसाले को हमें तेल अलग होने तक पकाना है। तो यहाँ पर देखिए मसाला हमारा भुन चुका है, इस तरीके से दिखने लगेगा। तेल बिल्कुल अलग हो जाएगा, इतना तक पकाना है इसको। यहाँ पर हमारा दही भी भुन चुका है, मसाले भी भुन चुका है। मसाला को आपको कच्चा नहीं रखना है, नहीं तो सब्जी का स्वाद बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। यहाँ पे आधा चम्मच नमक डाल दें, एक चम्मच Kasoori Methi डाल दें, थोड़ा सा यहाँ पर Garam masala डाल दें। ये हमने पहले नहीं डाला था, तो इसको मिला देंगे। उसके बाद हमने जो भिंडी फ्राई करके रखा है वो इसमें डाल देंगे। इसके बाद हमें भिंडी को पकाना है। तो भिंडी को पकाने के लिए यहाँ पर आँच को मीडियम पे रखें और थोड़ा सा पानी डाल के भिंडी को आराम से पकने दें। मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी डाला है। कप से नापेंगे तो दो कप पानी होगा। अब इसको आठ से दस मिनट तक धीमी आंच पे पकने दें। इसको ढक देंगे हम। तो मैं यहाँ पर ढक देती हूँ और इसको आराम से पकने देती हूँ। इससे क्या होगा कि जो मसाला है वो भिंडी में अच्छे से मिलेगा और भिंडी भी पकेगा साथ में, मसाला भी पकेगा साथ में। दस मिनट बाद आप देखेंगे कि सब्ज़ी इस तरीके से दिखने लगेगा, तेल बिल्कुल ऊपर आ जाएगा। यहाँ पर सब्ज़ी को और नहीं पकाना है। इस सब्ज़ी में ज़्यादा ग्रेवी अच्छा नहीं लगता है, तो इसको थोड़ा सा ऐसे सूखा रखना पड़ता है। जब आप कम ग्रेवी रखेंगे तो जो मसाला है वो भिंडी में अच्छे से लिपटा हुआ रहेगा, हर एक पीस में मसाला आएगा, तो ऐसे खाने में अच्छा लगता है। तो इतना ही पानी रखें, इससे ज़्यादा पानी नहीं रखें। यहाँ पर आप अपना गैस को बंद कर दें, हमारी सब्ज़ी बन के तैयार है। मैं आपको प्लेट में निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही प्यारा कलर आया है, खुशबू तो अच्छा आ ही रहा है। सब्ज़ी भी हमारी अच्छे से पक गई है। इस सब्ज़ी को आप पराठा रोटी किसी के भी साथ खाइएगा, दाल चावल के साथ भी इसको खा सकते हैं, सबके साथ इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। आपका कोई सवाल हो तो हमें कमेंट करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।